Use of on. Use of on में देखते हैं कहाँ यूज होता है। सबसे पहले सबसे पहले डेज एंड डेट, दिन और तिथि के साथ हम ऑन लगाते हैं। मतलब जहाँ पर भी दिन होगा या तारीख होगी, डेट होगी या दिन का नाम होगा, स्पेशल दिन का नाम, ओके। जब दिन होता कोई स्पेशल चीज़ होती है वहाँ पर ऑन लगता है। जैसे यहाँ पर स्पेशल दिन, एक एक दिन की हम बात करते हैं, दिन का नाम है, ओके, उसके साथ हम क्या लगाते हैं, ऑन लगाते हैं। इससे हम कैलेंडर से समझते हैं। जैसे यहाँ पर यहाँ पर ईयर आपको कैलेंडर में दिखता है। यूज ऑफ ऑन, हम देखते हैं ऑन का यूज कहाँ करते हैं। सबसे पहले ऑन का यूज हम डे, डेट, दिन या तिथि के साथ करते हैं, ओके। जहाँ पर भी दिन का नाम होगा, on Sunday, on Monday, on Friday, यहाँ दिन का नाम है। किसका नाम है? दिन का नाम है। ऑन अगस्त, ऑन फिफ्टीन अगस्त, यहाँ पर क्या है? डेट है। यहाँ पर क्या है? डेट है। ऑन फोर्थ दिसंबर, ऑन देखो ऑन फिफ्टीन अगस्त, यहाँ फिफ्टीन क्या है? डेट है। ऑन फोर्थ दिसंबर डेट है। ऑन थर्टींथ जून डेट है। ऑन जुलाई टू डेट है, तारीख है। ऑन बर्थडे स्पेशल दिन आता है, वो भी एक तारीख को आता है। एक स्पेशल तारीख या एक स्पेशल तिथि डेट को बर्थडे आता है, या स्पेशल स्पेशल जो दिन है, या जैसे गांधी जयंती हो गया या कोई दूसरा स्पेशल दिन, रामनवमी, जन्माष्टमी, तो वो जब स्पेशल डेट की बात करें तो वहाँ पर ऑन आता है, क्योंकि जो स्पेशल दिन वो एक तारीख को आता है, एक स्पेशल डेट को आता है, तो डेट के साथ हम क्या लगाते हैं? ऑन लगाते हैं। लेकिन आप थोड़े से यहाँ कंफ्यूज हो सकते हैं कि हमने पढ़ा था कि महीने के साथ तो हम क्या लगा रहे हैं, इन लगा रहे हैं, यहाँ अगस्त आया, यहाँ अगस्त आता है, दिसंबर आया, जुलाई आया, जून आया, तो यहाँ पर ऑन क्यों लगा? क्योंकि यहाँ हम महीने की बात नहीं कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? डेट की बात कर रहे हैं। जब महीने के साथ डेट दे रखी हो तो वहाँ हमेशा आपने क्या लगाना है? ऑन लगाना है। ये स्पेशल आपने ध्यान रखना है कि जब भी महीने के साथ यहाँ पर अगर जैसे यहाँ एक एग्जाम्पल है, देखें on July two, on July two, यहाँ सब ऑन के बाद महीना है, लेकिन अगर हम बात करते हैं इन जुलाई, इन जुलाई, यहाँ इन जुलाई, यहाँ ऑन जुलाई टू, तो इसमें क्या डिफरेंस है? इसमें ऑन लगा, इसमें इन लगा, क्यों? क्योंकि यहाँ जुलाई के महीने की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ दो तारीख किसकी, जुलाई महीने की दो तारीख की बात कर रहे हैं। जब महीने के साथ डेट दे रखी हो, तारीख दे रखी हो, तो हम ऑन लगाते हैं। यहाँ इन जुलाई, यहाँ जुलाई महीने की बात कर रहे हैं, यहाँ जुलाई के साथ महीने के साथ यहाँ पर क्या लगा है, डेट नहीं है, तो यहाँ इन जुलाई, यहाँ जुलाई के साथ डेट दे रखी है तो ऑन जुलाई, क्योंकि डेट के लिए, डेट के लिए हम ऑन लगाते हैं। ओके, उसके साथ अगर महीना भी हो तो नो प्रॉब्लम। जैसे इसके ऊपर, जैसे दूसरा एग्जाम्पल है यहाँ पर ऑन थर्टींथ जून, यहाँ जून भी दे रखा है, 2010 भी दे रखा है, ईयर भी है। अब ईयर भी और म-, महीना भी है, साल भी है, महीना भी है, क्योंकि हमने इन में पढ़ा था, इनके प्रेपोजिशन में पढ़ा था कि जहाँ पर मंथ होगा, मंथ है, ईयर है, साल और महीने के साथ, महीने के साथ हम क्या लगाते हैं, इन लगाते हैं। क्या लगाते हैं, इन लगाते हैं। लेकिन यहाँ हमने ऑन लगाया क्योंकि यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ थर्टीन जून 2010 एक स्पेशल डेट की बात कर रहे हैं, पूरे साल की बात नहीं कर रहे हैं, पूरे महीने की बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ थर्टीन जून 2010 का जो एक स्पेशल डेट थी उसकी बात कर रहे हैं। मतलब जब महीने साल, देखें, जब महीने और साल के साथ डेट भी दे रखी हो तो ऑन का ही इस्तेमाल करना। ओके, ये ध्यान रखें। साल बेशक दी है, महीना, साल बेशक दी है, महीना भी बेशक दे रखा है, लेकिन अगर उसके साथ डेट भी दी होगी तो हम ऑन लगाते हैं। ये ट्रिक भी समझ लो इसको और ध्यान भी देना है। ओके, अगर डेट नहीं दी होगी तो इनके साथ इन लगना है, अगर डेट दे रखी है तब इसके साथ ऑन लगना है। और जो स्पेशल, अ, सेलिब्रेशन होती है, स्पेशल डेट वाली सेलिब्रेशन के साथ ऑन, लंबा जो पीरियड होगा उस सेलिब्रेशन का उसके साथ एट। तो ये भी कंफ्यूजिंग है, इसको भी ध्यान रखना है। लंबा सेलिब्रेशन का टाइम एट, अ, अगर स्पेशल एक दिन, एक तारीख, एक स्पेशल डेट की सेलिब्रेशन होगी तो ऑन। ओके, तो, अ, इस, इस चीज़ को थोड़ा कैलेंडर में देखते हैं। कैलेंडर में देखो, अगर यहाँ पर आपने कैलेंडर में क्या देखा, यहाँ पर ईयर भी दे रखा है, साल दिए हैं, साल में 12 महीने होते हैं, तो ये भी लॉन्ग पीरियड है। कैसा है, लॉन्ग पीरियड है। तो यहाँ महीने भी हैं, क्या दे रखे हैं? महीने। महीने में तीस इकतीस दिन होते हैं, वो भी लंबा पीरियड है, लंबा समय है। यहाँ पर कैलेंडर में हफ्ते भी दिए हैं, वीक भी दिए हैं, वीक में सेवन डेज होते हैं, ये भी लंबा लंबे दिन होते हैं। तो लॉन्ग पीरियड के लिए, लंबे समय के लिए हम इन लगाते हैं। क्या लगाते हैं? इन लगाते हैं। लेकिन इस कैलेंडर और इस कैलेंडर में क्या है? इस कैलेंडर में दिन तो छूट गए, डेट और दिन छूट गए हैं। तो हर दिन, हर दिन और डेट कैसी होती है? छोटी होती है। छोटी होती है तो शॉर्ट होती है, उसके साथ हम ऑन लगाते हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग यहाँ हो सकता है कि लंबे समय के लिए इन लगाओ और एक स्पेशल दिन, एक स्पेशल डेट के लिए ऑन लगाओ। लेकिन लंबा जो सेलिब्रेशन का दिन होगा, लॉन्ग सेलिब्रेशन, लॉन्ग सेलिब्रेशन होगा, लॉन्ग सेलिब्रेशन होगा तो एट लगाना है। लॉन्ग सेलिब्रेशन के लिए एट और स्पेशल एक दिन की सेलिब्रेशन के लिए ऑन, एक दिन की सेलिब्रेशन के लिए ऑन, लंबा जो सेलिब्रेशन होगा उसके लिए एट। लंबा जो फेस्टिवल सेलिब्रेशन होगा या कोई लंबा, मान लो कोई एक फंक्शन है, शादी है, तीन चार दिन में चलती है, तो एट मैरिज, ऑन मैरिज यहाँ पे नहीं होगी। अगर जैसे ही मैरिड ऑन टू अक्टूबर, तो वहाँ पर एक स्पेशल दिन की बात है तो वहाँ पर ऑन लगेगा। जब पूरे लंबे ड्यूरेशन की बात करें तो एट लगता है। लेकिन यहाँ पर लंबे लंबे की बात के चक्कर में ये मत समझना, इन और एट में कंफ्यूज मत होना। स्पेशल दिन के लिए ऑन, लंबा स्पेशल सेलिब्रेशन एट और लंबा समय, महीना, साल, हफ्ता, लंबे लंबे समय के लिए। यहाँ सेलिब्रेशन की बात हम नहीं कर रहे हैं, लंबे हॉलीडे की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं? लंबा समय की बात करें, खाली समय, सेलिब्रेशन की बात नहीं कर रहे हैं, खाली समय की बात कर रहे हैं, तब इसका इन यूज किया जाएगा। ओके, अब नेक्स्ट चलते हैं।
ऑन का इस्तेमाल जगह को छूने की स्थिति और फिक्स पोजीशन हो। अब क्या कंडीशन है? एक तो समतल हो, प्लेन हो, दूसरा वो उस समतल जगह को कोई वस्तु, एनिमल, व्यक्ति कुछ भी हो, वो उसको छू रहा हो, साथ में वो स्टैटिक हो, फिक्स पोजीशन में हो, not in moving condition. Okay, तो ये इसकी कंडीशन है ऑन के यूज़ करने की। एक फ्लैट जगह हो, समतल हो, उसके ऊपर वो टच हो रही हो उस समतल चीज़ को, और उसके अलावा वो फिक्स हो, नॉट इन मूविंग कंडीशन। तो जैसे यहाँ cat is sitting on the table, cat कहाँ बैठी है? टेबल के ऊपर बैठी है। तो यहाँ पर कैट इसको टच कर रही है, किसको टच कर रही है?
टेबल को टच कर रही है। कैट किसके ऊपर बैठी है? टेबल के ऊपर, और इसको टच कर रही है और साथ में ये मूव नहीं कर रही है, तो इसका मतलब यहाँ पर the cat is sitting on the table. अब ऑन किसके साथ लगाना है? जो समतल वस्तु होती है उसके साथ। टेबल यहाँ प्लेन है, प्लेन सरफेस वाला है, तो On the table. Okay, अब नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है she sleeps on the floor. She sleeps on the floor. Floor यहाँ समतल है, उसके ऊपर लड़की सो रही है और वो कैसी है? स्टैटिक है, हिल डुल नहीं रही है, मूवमेंट इधर उधर नहीं भाग रही है, मूवमेंट में नहीं है। तो यहाँ फ्लैट वस्तु के साथ ऑन द फ्लोर। ओके, तो नेक्स्ट है the book is lying, the book is lying on the table. यहाँ पर समतल टेबल है, उसके ऊपर बुक पड़ी हुई है, उसको टच कर रही है, नॉट, नॉट इन मूविंग, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या लगा? ऑन लगा, on the, on the bed, on the bed. <clears throat> यहाँ पर समतल क्या है? बेड यहाँ पर समतल है, तो समतल बेड के ऊपर बुक पड़ी हुई है, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या लगेगा? ऑन लगेगा। अब नेक्स्ट है the beggar was sleeping on the road. यहाँ पर बैगर कहाँ है? समतल रोड है, उसके ऊपर बैगर सोया हुआ है, नॉट इन मूविंग, तो इस कंडीशन में ऑन द रोड, समतल क्या है? रोड, रोड के साथ हम ऑन लगाते हैं। ओके, तो नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं ऑन का इस्तेमाल और कहाँ होता है। ऑन का इस्तेमाल जब कोई वस्तु उसकी स्थिति या सिचुएशन या अवस्था को बताए, मतलब उसकी अवस्था, अवस्था को बताए, किस वस्तु की क्या अवस्था है, उसकी स्थिति क्या है, किस सिचुएशन पर है, तो उसके साथ हम ऑन लगाते हैं। मटेरियल ऑफ शॉप, जो शॉप का मटेरियल है उसकी क्या स्थिति है, शॉप के मटेरियल की क्या स्थिति है, किस अवस्था में है, are now available, are now available on show, on sale. जो मटेरियल है किसका, शॉप का, वो अवेलेबल किस पर है, सेल पर अवेलेबल है, तो ये इसकी स्थिति है, अवस्था है। He has written a book, उसने एक बुक लिखी, उस बुक, उस बुक को किस, किस सिचुएशन पर लिखी है, वो उसकी कैसी अवस्था है, ऑन कल्चर, किस, किस पर लिखी है उसने, कल्चर, उसकी अवस्था या उसकी स्टेट को बताने के लिए हम क्या लगाते हैं, ऑन का इस्तेमाल करते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं,
जब रेफर टू साइंटिफिक इन्वेंशंस और गैजेट, जब हम जो साइंटिफिक इन्वेंशंस हुई हैं या कोई गैजेट्स हैं उस पर हम क्रियाशील हैं। कोई जैसे टीवी है, टेलीफोन है, टेलीविज़न है, लैपटॉप है, ये इस तरह की जितनी भी गैजेट्स बनी हैं, जब हम उसके अंदर की चीज़ों को यूज़ कर रहे हैं या उस पर क्रियाशील हैं, उस कंडीशन में हम ऑन लगाते हैं। जैसे he is, he is busy on telephone, वो कहाँ है बिजी? टेलीफोन पर है। ओके, वो कहाँ है? टेलीफोन पर बिजी है। वो उस जो टेलीफोन एक इन्वेंशन है, आविष्कार है विज्ञान का, उस आविष्कार पर वो कैसी है? व्यस्त है, उस पर वो क्रियाशील है, तो उसमें हम ऑन लगाते हैं। वी आर एंजॉइंग मूवी, हम एंजॉय कर रहे हैं मूवी। क्या काम कर रहे हैं? जब हम उन इन्वेंशन साइंटिफिक गैजेट के ऊपर क्या कर रहे होते, काम कर रहे होते, क्रियाशील होते हैं। हम कहाँ हैं? ऑन द टीवी। कहाँ पर है? ऑन द टीवी। हम एंजॉय कर रहे हैं मूवी को, हम टीवी के साथ संलग्न हैं, इसकी हम उसके साथ क्रियाशील हैं। तो इसके मतलब कि हम यहाँ पर इसके साथ इन्वेंशंस या गैजेट के साथ ऑन लगाते हैं जब उसके ऊपर हम क्रियाशील हो। Okay, they are working on laptop, laptop on laptop, on his, they are working on his laptop. Okay, तो इस तरह से हम देखते हैं गैजेट और इन्वेंशन के साथ जब हम उसके ऊपर एक्टिव होते हैं तो हम लगाते हैं ऑन। ओके, नेक्स्ट चलते हैं refer to parts of body. जब हमारे शरीर के अंग है, जब उसको रेफर करना है, जैसे she hits on my nose या नोज पार्ट ऑफ बॉडी है, तो उसके साथ हम क्या लगा रहे हैं? ऑन लगा रहे हैं with the ball. She hits on my nose with the ball. I wear my ring on my middle finger. अब यहाँ मिडल फिंगर एक क्या है, पार्ट का नाम है, शरीर के अंग का नाम है, उसके साथ हम क्या लगा रहे हैं? ऑन लगा रहे हैं। She got a tattoo on her arm. उसने टैटू कहाँ बनाया? अपनी आर्म पर बनाया। यहाँ पर <clears throat> ये देख सकते हैं।
नेक्स्ट चलते हैं, ये भी ज़रूरी है ध्यान दें, ये हम ध्यान से समझना है इस चीज़ को। Holidays with days name, particular special days और डेट, ये हम पहले भी लगभग थोड़ा सा कर चुके हैं। एग्जाम्पल करते हैं, our school is celebrating function on Gandhi Jayanti, our family gets closed on new year day. Okay, यहाँ पर एक स्पेशल दिन है गांधी जयंती। गांधी जयंती स्पेशल दिन के साथ हम हॉलीडे होती है, हॉलीडे की जो स्पेशल हॉलीडे होती है, स्पेशल डे के नाम के साथ, डे के नाम के साथ हॉलीडे है और
एक डेट को आती है, लेकिन उसका नाम भी दे रखा हो तो हम ऑन इस्तेमाल करते हैं। जैसे यहाँ पर फैमिली गेट्स क्लोज्ड, हमारी परिवार इकट्ठा होता है कब? ऑन न्यू ईयर डे, जब न्यू ईयर का दिन आता है। मतलब न्यू ईयर का दिन कब आता है? थर्टी फर्स्ट दिसंबर को आता है। तो मतलब thirty first December new year day की बात करें, स्पेशल एक ही पर्टिकुलर डे की बात कर रहे हैं, तो थर्टी फर्स्ट की बात कर रहे हैं, तो उस समय आता है तब हम ऑन लगाते हैं। अब स्पेशल थर्टी फर्स्ट की यहाँ बात हो रही है, ओके। अगर हम बात करते हैं द इंटरनेट, अब देखें internet gets very busy at new year. अब फिर से यहाँ कंफ्यूजिंग कंडीशन है, आप ध्यान दें, प्रेपोजिशनल एरर यहीं पे होती हैं। देखें the internet, the internet gets very busy at new year, यहाँ new year at new year, यहाँ ऑन न्यू ईयर डे। तो इसमें क्या डिफरेंस है? क्योंकि यहाँ पर इंटरनेट बिजी हो जाता कब? At new year. New year मतलब एक लंबा टाइम है। हम जैसे न्यू ईयर कब से थर्ड सेलिब्रेट करना शुरू कर देते हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन थर्टी से शुरू हो जाते हैं मैसेज भेजना। तो हम एक लंबे टाइम की बात करें तो न्यू ईयर के सेलिब्रेशन के मैसेज थर्टी से या थर्टी वन से चले जाते हैं और आगे तक जैसे पूरा साल आता है या जनवरी का महीना या जनवरी का महीने का पहला हफ्ता कंटिन्यू हम सेलिब्रेट करते रहते हैं, तो पूरा टाइम लंबा टाइम तब तो एट लगेगा। लेकिन अगर हम स्पेशल थर्टी फर्स्ट दिन की बात करें कि जब सिर्फ एक दिन, जैसे हमारी फैमिली इकट्ठी होती है सिर्फ थर्टी फर्स्ट को, ठीक है, तो नीचे है इंटरनेट, तो एट न्यू ईयर का मतलब पूरा लंबा टाइम है, पूरे लंबे टाइम की बात करें कि पूरा जो जब पूरा हफ्ते की बात करें, न्यू ईयर सेलिब्रेशन का जो पूरा हफ्ता है उसकी जब बात करें, जैसे थर्टी दिसंबर टू फर्स्ट जनवरी दो तीन दिन की बात करते हैं, जब मैसेज हम कंटिन्यू एक दूसरे को भेजते हैं तो तब इंटरनेट कैसा हो जाता है, बिजी हो जाता है। तो इसका मतलब एट न्यू ईयर का मतलब लॉन्ग सेलिब्रेशन हो रही है और ऑन न्यू ईयर डे का मतलब जब हम उस दिन एक दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं, थर्टी फर्स्ट दिसंबर की बात, एक दिन की बात है। जैसे हमने दिवाली वाला एग्जाम्पल किया था, दिवाली की छुट्टियां हम वाइट वॉश पहले से करता करने शुरू कर देते हैं, तब हम एट लगाते हैं। लेकिन जब एक दिवाली जिस दिन दिए जलाते हैं उस दिन की बात करें तब हम ऑन लगाते हैं। ओके, तो नेक्स्ट चलते हैं।
ऑन द वीकेंड और एट द वीकेंड, ये ऐसा क्या ये दोनों सही है गलत है, कौन सा सही है कौन सा गलत है? ये दोनों सही है। क्यों सही है? क्योंकि अमेरिकन इंग्लिश में ऑन द वीकेंड बोलते हैं और ब्रिटिश इंग्लिश में एट द वीकेंड बोलते हैं। क्यों? इसके ऊपर एक रूल बनता है, क्योंकि कई कंट्रीज में वीकेंड की सिर्फ एक छुट्टी होती है, तो पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर डे को सेलिब्रेट करते हैं, पर्टिकुलर एक दिन की बात करते हैं तो ऑन लगाते हैं।
और पर्टिकुलर जब एक दिन का ना बात करके हम थोड़ा सा लंबा वो वीकेंड, जैसे दो तीन दिन, दो दिन की छुट्टियाँ हैं तो थोड़ा लंबा ड्यूरेशन है छुट्टियों का सेलिब्रेट करने का, तो यहाँ पर एट द वीकेंड आता है। तो ये दोनों सही है, अमेरिकन के हिसाब से ऑन द वीकेंड और ब्रिटिश के हिसाब से एट द वीकेंड। पर इंडियन में मैक्सिमम क्योंकि ब्रिटिश का ज़्यादा इफेक्ट है तो एट द वीकेंड ही बुक्स में मिलता है ज़्यादा। तो नेक्स्ट चलते हैं। अब फिजिक।
अब हम बात करते हैं जब हम फिजिकली प्रेजेंट होते हैं किस पर, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर। वैसे हम बात करते हैं मैक्सिमम अगर हमने बात करना है कि किसके द्वारा आए, by the bus, by the train. जब मीडियम मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट की बात करें, to show means of transport, तब बाय द बस आएगा, by the train, by the aeroplane. किसके द्वारा आए, by the bus, by the train, by the helicopter. तो वो मी-, मीडियम हो गया, मीन हो गया, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं कि, अ, चार दीवारी की, तब इन आता है, तब क्या आएगा, इन आता है, in the bus, in the train, जब स्टैटिक कंडीशन में है। Okay, he is sitting in the bus, he is sitting in the train, he is sleeping in the train. तो यहाँ चार दीवारी के अंदर है, वो स्टैटिक है और पहले से ही अंदर मौजूद है, तब हम इन लगाते हैं। लेकिन अगर हम कोई एक्टिविटी कर रहे हैं और साथ में एक्टिविटी करते हुए हम उस बस के अंदर है या बस के, बस पर बैठे हैं, तो इसका मतलब तब हम ऑन लगाते हैं। जैसे एक्टिविटी भी कर रहे हैं, साथ में बस के अंदर या उस ट्रांसपोर्ट के अंदर भी हैं, तब ऑन लगता है। ध्यान रखें, बस के अंदर है लेकिन हम पहले से ही अंदर है, हमें और एक्टिविटी हम नहीं कर रहे हैं। जैसे he is sitting in the bus, यहाँ पर इतनी इंफॉर्मेशन है कि बस के अंदर है और कुछ नहीं हो रहा है, ओके, तब है इन। यहाँ पर है I was on the bus when he phoned me, यहाँ फोन पर बातें भी हो रही है, साथ में बस में भी बैठा है, तो दो बातें हो रही हैं यहाँ पर, फोन भी हो रहा है, जब उसने फोन किया तो मैं बस में ही था, तो यहाँ पर इस कंडीशन में हम ऑन लगाते हैं। आ, समझ में आई? तो देखें फिर से, जब हम बस के अंदर होते हैं और साथ में दूसरी एक्टिविटी कर रहे हैं तो ऑन लगता है, ओके। जब हम ये बताते हैं किसके माध्यम से आए, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट क्या था, किसके द्वारा आए, तब बाय द बस आया, तब क्या आया, बाई आएगा। लेकिन जब सिर्फ इतना बता रहे हैं कि कहाँ है वो, वो बस के अंदर है, he is sitting in the bus, और कोई ब-, काम नहीं हो रहा है, पहले से उसके अंदर है और उसके अलावा कुछ भी नहीं हो रहा है, तो इन लगता है। समझ में आई?
गॉट इट? तो इस तरह से आप देख सकते हैं ऑन लगता है जब ट्रांसपोर्ट के ऊपर है और साथ में कोई दूसरा काम भी वो कर रहा है। मूव मतलब यहाँ मूवमेंट वाली कंडीशन है। इन वाली कंडीशन क्या है? बस के अंदर, चार दीवारी के अंदर है, स्टैटिक है, पहले से उसके अंदर है, पता नहीं है कि वो क्या कर रहा है। लेकिन ऑन वाली कंडीशन में क्या है? बस के अंदर है वो और लेकिन साथ में वो फ़ोन पर बातें भी कर रहा है। तो इसका मतलब हमें मालूम है कि बस के अंदर बैठकर वो क्या कर रहा है, फ़ोन पर बातें कर रहा है। तो ऑन की कंडीशन, इन की कंडीशन, किसके माध्यम से आया, किसके द्वारा आया। अगर जब ये क्वेश्चन उठता है आप कैसे आए, बाय द ट्रेन, जब इसका आंसर करना है बाय द ट्रेन, ओके, तब बाय लगेगा। ओके, तो नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट वीडियो में हम करते हैं अब difference of at, on, in. Next video में करते हैं। टिल आप इस वीडियो को ध्यान से सुने और कंप्लीट सुने ताकि आपको कंप्लीट नॉलेज मिले, कोई डाउट ना रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और प्रेस करें bell icon. Thank you very much.